एवरीवन, दोस्तों आज है twenty of June 2024 और हम लोग करेंगे the Hindu Newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है Sitender चौधरी और आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं। आज लिस्ट टॉपिक की थोड़ी लंबी आपको नजर आएगी, जिनमें से कुछ टॉपिक्स हम लोग प्रीलिम्स और कुछ टॉपिक्स जो है प्रो मेंस के पर्सपेक्टिव से कवर करेंगे। अ, तो जैसे दलाई लामा जी का एक टॉपिक हम लोग करने वाले हैं और अभी क्योंकि कुछ अमेरिकन ऑफिशियल्स ने दलाई लामा जी से विजिट किया है और उन्होंने काफ़ी हार्श स्टेटमेंट भी दी है चाइना के अगेंस्ट में, उस कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे। और क्योंकि दलाई लामा जी इंडिया में रहते हैं तो ऑफकोर्स यहाँ पे इंडिया का भी इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है, उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। अ, ये ज़्यादातर टॉपिक आपका थोड़ा मेंस ओरिएंटेशन वाला है, लेकिन कभी-कभी प्रीलिम्स में भी इस तरह की चीज़ें आपसे पूछ लेगा तो थोड़ा उसको हम लोग देखेंगे। उसके अलावा हिंदू कुश हिमालय के बारे में बात करेंगे। ये हम लोग बात करने वाले हैं ज्योग्राफी और इकोलॉजी इकोसिस्टम के पर्सपेक्टिव से। अ, जो हिंदू कुश हिमालय है, अ, बहुत सारे रिवर्स हैं इंडिया, चाइना, पाकिस्तान, इन जगह पे जहाँ से इनको वाटर मिलता है। और ये देखा गया है कि अ, हिंदू कुश के हिमालय के अंदर जो स्नो होती है वो थोड़ी कम होती नजर आ रही है, उसका वहाँ की लोकल इकोलॉजी के ऊपर क्या फ़र्क पड़ सकता है। अच्छा आर्टिकल है, मेंस के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में प्रीवियसली भी पूछा जा चुका है और वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था हिमालयन ग्लेशियर्स को लेके। आज थोड़ा हिंदू कुश के बारे में बात करेंगे। उसके अलावा अ, ब्रिटेन के अंदर, ब्रिटेन में एक जगह है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है स्टोनहेंज, उसको लेकर थोड़ा सा बात कर सकते हैं। ये टॉपिक पूरी तरह से prelims, art and culture, history के पर्सपेक्टिव से है स्टोनहेंज। एमएसपी के बारे में हल्का सा बात कर सकते हैं, रिपीटेड टॉपिक है, अ, लेकिन एमएसपी जो पैडी, अ, यानी कि जो राइस होता है पैडी, उसके एमएसपी को अभी रिवाइज किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, इंक्रीज किया गया है बेसिकली, क्योंकि हर सीजन में एमएसपी को रिवाइज किया जाता है टाइम टू टाइम, उसके बारे में बात करेंगे एमएसपी के बारे में। अ, नालंदा यूनिवर्सिटी के बारे में बात करेंगे डेफिनेटली हम लोग हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से, क्योंकि फाइनली जो है हमारे पीएम साहब ने इसको इनॉग्रेट यहाँ पे किया है। उसके अलावा एडिटोरियल है एक शशि थरूर जी का एडिटोरियल है आज, जो हम लोग असाइलम रिफ्यूजी इस कॉन्टेक्स्ट में बात कर सकते हैं। और इस टॉपिक को थोड़ा सा फर्स्ट टॉपिक यानी कि जो दलाई लामा जी वाला टॉपिक है इसके साथ भी जोड़ के देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं सीधा पहले टॉपिक पे। और पहला टॉपिक जो है वहाँ पे देखें जरा, US law makers call on Beijing to hold dialogue with the Dalai Lama. अब थोड़ी कहानी तो देखिए आपको ऑफ कोर्स पता ही होगा। अ, दलाई लामा जी इंडिया में आए थे 1959 के अंदर। वे क्यों आए थे? क्योंकि तिब्बत के अंदर, अ, जो है वो चाइना ने उसको कैप्चर कर लिया था, वहाँ के जो लोकल लोग थे उनको मार रहे थे, प्रोटेस्ट जब वो करते थे वो सब चीज़ें हो रही थी, तो फोर्सफुली कैप्चर किया गया तिब्बत को। और उस कॉन्टेक्स्ट में फिर ये इंडिया में आए और आज भी, अ, जो है वो बेसिकली तिब्बत के एक रिलीजियस और पॉलिटिकल हेड के रूप में, ज़्यादा रिलीजियस हेड के रूप में जो है वो देखा जाता है। तो जैसे ही अभी अमेरिका और चाइना के बीच में इश्यूज जो है वो बढ़ रहे हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में अमेरिका भी चाइना के ऊपर दबाव बनाने के चक्कर में, ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी के ऊपर दबाव पड़े, तो वो चाइना के बेसिकली इसलिए दलाई लामा जी से मिलने आया है, क्योंकि फिर वो यूरोप में, अमेरिका में चाइना को एज एन ऑक्यूपायर के रूप में दिखा सकता है, राइट। उस कॉन्टेक्स्ट में आर्टिकल बेसिकली पूरा दिया गया था। थोड़ी हिस्ट्री अगर आपको मैं बताता चलूँ तो देखिए, इसकी हिस्ट्री ना थोड़ी सी इंटरेस्टिंग भी है कहीं सेंस में। जैसे अगर आप बात करें शुरुआत में तो India was under the British, right, और तिब्बत जो है वो इंडिया के बीच में और चाइना के बीच में बेसिकली बफर जोन के टाइप में हुआ करता था। और उससे पहले हमारे पास एक ट्रीटी भी थी, तो 1914 में की अगर बात करें, उस समय India used to be under the British occupation. तो उस समय एक अग्रीमेंट हुआ था ब्रिटिश इंडिया के बीच में, और जो तिब्बतन रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो और कुछ चाइनीज रिप्रेजेंटेटिव भी थे बेसिकली, इन तीनों के बीच में एक अग्रीमेंट हुआ था जिसे शिमला अग्रीमेंट कहते हैं, शिमला कन्वेंशन भी कहते हैं। अग्रीमेंट से थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हो आप, शिमला कन्वेंशन भी कहते हैं। और इसके बाद जो है वो ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच में बाउंड्री डिमार्केट कर दी गई, ठीक है। ये चल रही थी पूरी कहानी। और फिर जब ये ये काफ़ी दिनों तक चला, 1947 48 तक चला, लेकिन 1949 और 1940 फिफ्टीज़ में चाइनीज़ प्रेजेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई तिब्बत के अंदर, और उन्होंने उसको कैप्चर करना बेसिकली एक तरह से शुरू कर दिया। तो काफ़ी इश्यूज हो रहे थे उस टाइम पे। लेकिन उस समय आपको पता है इंडिया में जो हमारे पीएम साहब थे, नेहरू जी थे, और नेहरू जी की एक पॉलिसी हुआ करती थी जिसमें हिंदी चीनी भाई भाई, है ना। तो हिंदी चीनी भाई भाई के चक्कर में हुआ ये कि हम लोगों ने चाइना का जो क्लेम था तिब्बत के ऊपर, उसको बेसिकली एक्सेप्ट कर लिया। ये हो गया इशू। और फिर 1950, तो बस अभी मान के चलिए 1950s के बाद से इंडिया चाइना तिब्बत को चाइना का इंटीग्रे इंटीग्रल पार्ट मानने लगा। अब यहाँ से इश्यूज हो गए क्रिएट। नाउ इंडिया जब ये ब्रिटिश अग्रीमेंट हुआ था, उसके जो बाउंड्री डिसाइड हुई थी उसे मैकमोहन कहते हैं, ठीक है, मैकमोहन लाइन होती थी। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, चाइना ने इस मैकमोहन लाइन को पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा भाई हम लोग इसको मानते ही नहीं हैं, ठीक है, और तिब्बत हमारा इंटीग्रल पार्ट है। तो बस हुआ यही, 1951 ऑनवर्ड्स जो बफर जोन हुआ करता तिब्बत इंडिया चाइना के बीच में, वो पूरी तरह से ख़त्म हो गया। और चाइना और इंडिया वो डायरेक्टली एक दूसरे के बाउंड्री की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, एकदम फेस टू फेस हो गए। पहले Tibet was the Tibet was the buffer zone, अब वो हो गए फेस टू फेस। फिर नाइनटीन फिफ्टीज़ का वो दौर था जब तिब्बत के अंदर इंडिपेंडेंस मूवमेंट चली, राइट। इंडिपेंडेंस मूवमेंट तिब्बत के अंदर चली तो दलाई लामा जी के ऊपर प्रेशर बढ़ा वह चाइना के द्वारा, तो 1959 में दलाई लामा जी इंडिया में आ गए। और ये अकेले नहीं आए थे, there were around 80,000 his followers India में आ गए, ठीक है। और ये पिक्चर भी आपको ऊपर जो दिखाई थी बेसिकली वही पिक्चर है 1959 की, जब दलाई लामा जी इंडिया में आए थे अपने फॉलोअर्स के साथ। और तब से ये हिमाचल के धर्मशाला में रह रहे हैं। नेहरू जी को जब बाद में रियलाइज़ हुआ कि थोड़ा गलती हमसे हो गया, तो उन्होंने फिर इनको एज अ रिफ्यूजी के रूप में, असाइलम सीकर के रूप में, तो इनको असाइलम दिया। और तब से हिमाचल के धर्मशाला में ये एक पैरेलल गवर्नमेंट चलाते हैं। तो इन्हें basically he is a religious and the political head of Tibet as well, ठीक है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा इससे बढ़े क्यों, और इंडिया चाइना के बीच में एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो झगड़े का, वो है दलाई लामा, ठीक है जी। चलो आगे बढ़े। On the Hindu Kush Himalaya snow update, तो हिंदू कुश की अगर आप बात करते हैं तो ये देखिए ज़रा डायग्राम ये आप यहाँ पे, ये पूरा जोन हिंदू कुश का जोन माना जाता है, ठीक है। ये जो आपको इधर नजर आ रहा है, तो इसमें हिमालय हो गया, कुछ सेंट्रल एशियन माउंटेन्स हो गई, ठीक है, हिंदू कुश हो गया, तो वो सब इसके अंदर आता है। तो बेसिकली हिंदू कुश जो हिमालय है ये 3500 किलोमीटर का एरिया कवर करता है। 8 कंट्रीज हैं इसमें। ये पूछेगा आपसे प्रीलिम्स में 100%। नेक्स्ट ईयर के लिए जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं ध्यान से पढ़ो इसको ज़रा। Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, China, India, Myanmar, Nepal and Pakistan, ये हिंदू कुश हिमालय के अंडर में आता है, राइट। अब देखिए, दो चीज़ें होती हैं, एक होती है स्नो जो कि हर सीजन में फ्रेश स्नो होती है, और एक होते हैं स्नो कवर्ड पीक्स जहाँ पे परमानेंटली स्नो रहती है, यानी कि जो माउंटेन के हाइयर पीक्स होते हैं, माउंटेन हाई पीक्स होते हैं जहाँ पे 12 महीने स्नो रहती है, वो अलग होता है। और जो लोअर एरियाज में विंटर के टाइम पे है ना, कभी-कभी समर में जो स्नोफॉल होता है during time monsoon, western disturbance वगैरह, वो आपका स्नोफॉल नॉर्मल स्नोफॉल हो गया, और स्नो कवर्ड तो मतलब परमानेंट हो गया। सो, सवाल ये है दैट ये जो हिंदू कुश हिमालय है, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे पीक्स हैं जहाँ पे परमानेंटली स्नो रहती है, ठीक है, स्नो कवर्ड पीक्स हैं। आप अगर ईस्ट टू वेस्ट अगर आप जाओगे तो यहाँ पे तिरीचमीर, ठीक है, एक जगह है जो कि पाकिस्तान में पड़ती है, वहाँ के चित्राल में, तो seven thousand seven hundred and zero eight metre पड़ता है। तो ये स्नो कवर्ड हाईएस्ट पीक आप हिंदू कुश में जो है वेस्टर्न साइड में देख सकते हो, जो कि यहाँ पे मिलता है। इसे वर्ल्ड का थर्ड पोल भी कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारा हाईएस्ट तो है ही और बहुत सारी रेंजेस यहाँ से निकलती हैं। हिमालय निकलता है, कुनलुन शान निकल रही है, हिंदू कुश निकलता है, है ना, ये, अ, आपका, अ, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, वो सब एक ही जगह से निकल रहा है। तो क्योंकि यहाँ से इतनी सारी रेंजेस निकलती है तो कभी कभी लोग इसे थर्ड पोल भी कह देते हैं, because it has the highest largest volume of ice and snow outside Arctic and the Antarctica. तो दो पोल तो आपके आर्कटिक अंटार्कटिका हो गए, तीसरा आपका ये हो गया। अब यहाँ से ना बहुत बड़ी बड़ी रिवर्स निकलती हैं। एशिया की जो सबसे बड़ी दस लार्जेस्ट रिवर्स हैं वो यहाँ से निकलती हैं, जैसे अमुदरिया, इंडस, गंजीज, गंगा जिसको बोल सकते हैं, Brahmaputra, Irrawaddy, Salween, Mekong, Yangtze, Yellow River and the Tarim. ये नाम अपने याद रखने हैं, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है प्रीलिम्स में। लेकिन अभी जो रिसेंट रिपोर्ट है, रिसेंट रिपोर्ट ये कहती है कि भाई ये जो हिंदू कुश की आप बात कर रहे हो ना, यहाँ पे over a period of time जो स्नो है वो कम हो रही है, ठीक है। तो एक रिपोर्ट अभी पब्लिश हुई है जिसमें 2003 से लेकर 2024 का डेटा लिया गया है between November and April over the period of time, और जिसमें ये पाया गया है कि गंगा, ब्रह्मपुत्रा, इंडस, यहाँ पे वाटर का जो वॉल्यूम है वो पिछले 20-22 सालों में कम हुआ है। अगर आप गंगा की बात करें तो इसका जो वाटर का वॉल्यूम है वो 17% डाउन हो चुका है, 17%, जो कि, अ, एक बहुत बड़ी बात है। ब्रह्मपुत्रा का जो लेवल है वो 14.6% बिलो हो चुका है। इंडस की हालत तो और भी ख़राब है, यहाँ पे 23% बिलो नॉर्मल से नीचे स्नो कवर जा चुका है। अगर आप आउटसाइड इंडिया की बात करें, जैसे जो आमू दरिया रिवर है जो कि सेंट्रल एशिया में बिलोंग करती है, वो 28.2% लो जा चुका है। उसके अलावा जो हेलमंड रिवर है वो भी, जो कि ईरान अफगानिस्तान में होती है हेलमंड रिवर, ये भी 32% बिलो एवरेज जा चुका है। हालांकि हमेशा ऐसा नहीं है, कुछ रिवर्स ऐसी हैं जिनके अंदर वाटर वॉल्यूम बढ़ा भी है। अ, जैसे आप बात करें चाइना की, अगर बात करें आप, तो चाइना में जो यांगसे रिवर है, येलो रिवर है, वहाँ पे वाटर लेवल इंक्रीज हुआ है। बट यहाँ पे इंडिया वाले कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें, इंडिया के नेबरहुड में एक्चुअली वाटर लेवल कम हुआ है। अब वो आपसे सिंपली पूछ रहा है कि इसका रीजन क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है।
और अभी 2024 में इतना इंटेंस कैसे हो गया? देखिए, रीज़न ना कई सारे हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे प्राइमरी रीज़न जो इसे रिपोर्ट कहती है वो है कि पिछले साल वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का अब्सेंस होना, लगभग लगभग वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। और आपने पिछली बार हम लोगों ने न्यूज़ भी पढ़ा था कि कश्मीर के अंदर स्नोफॉल बहुत लेट हुआ था और वो भी बहुत कम हुआ था पूरे कश्मीर रीजन के अंदर। इवन गुलमर्ग में तो विंटर स्पोर्ट्स होते थे, लेकिन वहाँ पे विंटर स्पोर्ट्स भी नहीं हुए थे लास्ट ईयर, क्योंकि स्नोफॉल ही नहीं हुआ। स्नोफॉल क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस नहीं आया। तो विंटर के समय जो रेनफॉल होता है उसे हम लोग कहते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। ठीक है, तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बेसिकली हमारा जो ब्लैक सी है, मेडिटेरेनियन है, कैस्पियन सी है, यहाँ पे लो प्रेशर जोन क्रिएट होता है, लो प्रेशर साइक्लोन्स क्रिएट होते हैं और जेट स्ट्रीम की वजह से ये ईस्टवर्ड चलना शुरू करते हैं और फिर फाइनली इंडिया में पहुँच जाते हैं। तो इंडिया में ये जो प्रेसिपिटेशन करते हैं हिली एरियाज में, वो स्नोफॉल की फॉर्म में करते हैं। क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बहुत कम हुआ लास्ट ईयर, उसकी वजह से तो ओवरऑल स्नो कम हो गया और इन रिवर का जो है वाटर लेवल डाउन चला गया। उसके अलावा ला लीना एल नीनो कंडीशंस की वजह से भी ये सब डेफिनेटली हुआ और ओवरऑल जो है वो वाटर लेवल यहाँ पे कम हो गया। तो ये थोड़ा सा आप यहाँ पे क्लियरली इसको देख सकते हो। हालांकि चाइना के अंदर जो येलो रिवर है इसका थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, क्योंकि उस चाइना के ईस्टर्न पार्ट के अंदर भी मॉनसून टाइप का रिवर्सल ऑफ विंड्स देखने को मिलता है। तो बेसिकली जो येलो रिवर बेसिन के अंदर होता क्या है, जो कि पैसिफिक ओशन से जो एयर मासेस आते हैं और जो नॉर्थ वाली साइड से एयर मासेस आते हैं, वो दोनों जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं, यानी कि मंगोलिया से जब ठंडी हवाएं आती हैं और नीचे पैसिफिक ओशन से जब गर्म हवाएं आती हैं, दोनों आपस में येलो रिवर के बेसिन में मीट करती हैं और उससे वहाँ पे स्नोफॉल क्रिएट होता है। इस वजह से वहाँ पे थोड़ा सा वो इंक्रीज हुआ था। ये हमारे लिए कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है चाइना वाला एंगल, अपने लिए इंडिया वाला पर्सपेक्टिव थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। और यहाँ पे हम लोग गंगा या ब्रह्मपुत्र की बात कर सकते हैं। गंगा रिवर के अंदर अगर आप देखें, जितना भी अपने यहाँ पे जो वाटर इसके अंदर ज़्यादातर होता है, तो सीजनल जो स्नोफॉल मेल्ट होती है वो उसके अंदर टेन परसेंट कंट्रीब्यूट करता है और ग्लेशियर जो है वो तीन से पाँच परसेंट कंट्रीब्यूट करते हैं। बाकी रेनफॉल वगैरह वो सब हो गया। और क्योंकि गंगा बेसिन में स्नोफॉल लगातार कम होता चला जा रहा है, उसकी वजह से यहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी के ऊपर काफ़ी फर्क पड़ेगा। और इंडिया की लगभग फोर्टी परसेंट के लगभग पॉपुलेशन जो है वो गंगा के ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इम्पैक्ट जो है वो डिपेंड करती है। तो ये पूरी सिविलाइजेशन जो है नॉर्थ इंडिया के अंदर वो गंगा बेस्ड ही है बेसिकली आज भी, है ना। गंगा होगी, इसकी ट्रिब्यूटरीज हो गई, तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा ही अगर ये दिक्कतें होती हैं। और इससे होता क्या है, स्नोफॉल या ग्लेशियर्स जब हद से ज़्यादा मेल्ट होने लगते हैं, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है, तो शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो शॉर्ट टर्म में बेसिकली रिवर्स के अंदर जो वाटर का फ्लो है वो थोड़ा इंक्रीज हो जाता है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करें तो ये यहाँ पे ड्रोट्स की कंडीशंस बन जाती हैं। शॉर्ट टर्म में एक फ्लड भी आ सकता है क्योंकि वाटर लेवल अचानक से बढ़ जाता है। तो यहाँ पे जब ड्रोट्स आएंगे तो ये हमारी फूड सिक्योरिटी के लिए बड़ा खतरनाक हो जाएगा, क्योंकि पानी ही नहीं, पानी रहेगा ही नहीं, ग्राउंड वाटर में नहीं रहेगा तो आप इरिगेशन नहीं, नहीं कर सकते। तो वो समस्याएं हैं। तो क्लाइमेट चेंज के साथ साथ जो लोकल फैक्टर्स हैं वो सब इन चीज़ों में कंट्रीब्यूट करते हैं। तो क्या कर सकते हैं हम लोग इन सब चीज़ों के लिए, बेसिकली सोल्यूशन क्या है? Better weather forecasting, early warning system, ताकि फार्मर्स अपने आप को प्रिपेयर कर सकें, वो सब करना है। और फिर एक ग्लोबल लेवल की अगर बात करें या रीजनल लेवल पे कोलैबोरेट करें, इंटरनेशनल जो इस समय इनिशिएटिव हम लोगों ने चला रखे जैसे पेरिस कन्वेंशन हो गया, उनको थोड़ा सीरियसली लें, क्योंकि रिवर सिस्टम के ऊपर ही सिविलाइजेशन डिपेंड करती है, और आज से नहीं हमेशा से ही। अगर आप इंडस सिविलाइजेशन की बात करें, है ना, या फिर आप सुमेरियन सिविलाइजेशन की बात करें, इजिप्ट इजिप्ट सिविलाइजेशन की बात करें, चाइनीज सिविलाइजेशन की बात करें, जितनी भी पुरानी सिविलाइजेशंस रही हैं वो सभी के सभी सिविलाइजेशंस बेसिकली रिवर्स के अराउंड ही रही हैं, क्योंकि रिवर जहाँ होगी वहाँ पे मिलेगा वाटर, और वाटर जहाँ मिलेगा वहाँ कर सकते हो एग्रीकल्चर, और एग्रीकल्चर ही सिविलाइजेशंस का बेस माना जाता है। ठीक है, वो तब भी था, वो आज भी है। तो इसलिए अपने रिवर्स को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ें। Climate activist of Just Stop Oil vandalise Stonehenge monument. तो ये थोड़ा आपको वेस्टर्न कंट्रीज में देखने को मिल रहा है आजकल, यूरोप यूरोप में। तो वो लोग क्या करते हैं, वहाँ पे कुछ ऐसे रेडिकल ग्रुप्स हैं, radical group in the sense, देखो हो सकता है कि वो जिस कोज के लिए लड़ रहे हैं वो ठीक हो, लेकिन उनके लड़ने का जो तरीका है वो काफ़ी रेडिकल और वायलेंट होता है। तो वहाँ पे कुछ एनवायरमेंटल ऐसे एक्टिविस्ट हैं जो कि चाहते हैं कि ऑयल को पूरी तरह से यूज़ करना बंद कर दिया जाए, तो एकदम एक्सट्रीम लेवल पे कि वही पुराने ज़माने की तरह घोड़ा गाड़ी से चलेंगे, ऑयल का यूज़ कतई नहीं करेंगे, उस टाइप के लोग। तो कभी कभी अटेंशन के लिए क्या करते हैं, कभी कहीं पे कोई जाके पेंटिंग तोड़ दिया, किसी पे पेंट कर दिया, जूता किसी को मार दिया, अटेंशन लेने के लिए वो सब ये करते हैं। तो वहाँ पे एक ब्रिटेन में स्टोनहेंज नाम का एक स्ट्रक्चर है, वर्ल्ड फेमस है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, उसको जाके थोड़ा सा इन्होंने वैंडलाइज किया है बेसिकली। तो ये अच्छी बात तो नहीं है, आप एक हिस्टोरिकल रेलिवेंस की चीज़ों को जाके वैंडलाइज करते हो, not a good thing of course. आपकी बात रखने का और भी बहुत तरीका होता है, पीसफुल तरीके भी बहुत सारे होते हैं, आप उस, लेकिन ये लोग उस पर बिलीव बेसिकली करते नहीं हैं। तो स्टोनहेंज ये किस तरह का स्ट्रक्चर है अगर आप देखें तो, कभी कभी अपने फिल्म वगैरह में शायद इसको देखा होगा। ये एक स्टोनहेंज स्ट्रक्चर है, सर्कुलर टाइप का दिखता है आपको। हालांकि अभी तो थोड़ा बर्बाद ही हो गया, हो सकता है जब इसको बनाया गया था तो पूरी तरह से सर्कुलर रहा होगा ऑफ कोर्स। इजिप्ट के अंदर जो पिरामिड्स पाए जाते हैं, ठीक है, तो बेसिकली पिरामिड और इसके बनने का समय लगभग सेम ही था, वही फाइव थाउजेंड बीसी के लगभग माना जाता है कि शायद बने होंगे दोनों ही। आ, इनका एग्जैक्ट पर्पस क्या है, पर्पस को लेके प्रॉपर पता नहीं है। और ऐसा नहीं है कि इसको एक साल में ही बना दिया गया था, ऐसा माना जाता है कि पंद्रह सौ साल, कम से कम पंद्रह से दो हज़ार साल आ, के दौरान ये धीरे धीरे बना होगा। अब ये पिक्चर ना बहुत ऊपर से लिया गया तो आपको लग रहा होगा शायद ये स्टोन ना छोटे छोटे हैं, बट एक्चुअली में ये स्टोन्स बहुत बड़े बड़े हैं। अगर यहाँ पे खड़े होंगे ना तो आपको थोड़ा बिल्कुल ऐसे नजर आएगा, बहुत बड़े बड़े स्टोन्स हैं। तो उस समय इतने ज़माने में चार पाँच हज़ार साल पहले इतने बड़े बड़े स्टोन्स को कौन लेके आया होगा, कहाँ से लेके आया होगा, इनके लिए बहुत थ्योरीज चलती हैं, जैसे इजिप्ट पिरामिड्स को लेके चलती हैं। इनको थो, थोड़ा सा वैंडलाइज किया। तो फाइव थाउजेंड ईयर्स अगो के आसपास इसको बनाया गया था नियोलिथिक एज में, और फिर फाइनली ब्रोंज एज के अंदर भी इसके अंदर कुछ कुछ चेंजेस हुए, तो ये सब चलता रहा, ठीक है। स्टोन्स यहाँ पे अलग अलग तरह के यूज होते हैं। जो बड़े वाले स्टोन हैं उनको जो है हम लोग मालबोर डाउन्स कहते हैं, बड़े स्टोन्स को, और इनका एक इसको सॉरी सारसन कहते हैं। सारसन्स याद रखना है, बड़े स्टोन को कहते हैं सारसन। पच्चीस टन, ट्वेंटी फाइव टन का एक बड़ा स्टोन होता है। ये लाए कहाँ से गए? वहां से थर्टी टू किलोमीटर दूर। अब थर्टी टू किलोमीटर दूर से इतने बड़े स्टोन को कैसे लेके आए होंगे, ये अपने आप में मिस्ट्री है, इसका आज तक किसी को पता नहीं चला। चलो ये तो छोटी और बड़ी बात है। उसके अलावा जो छोटे स्टोन्स हैं उनको कहते हैं ब्लू स्टोन्स। ब्लू स्टोन्स का वेट जो है वो टू से लेके फाइव टन के बीच में है। लेकिन ये जिस पत्थर से बने हैं वो लाई गई हैं कहाँ से? प्रेस्ली हिल से। प्रेस्ली हिल्स वहां से टू ट्वेंटी फाइव किलोमीटर दूर है। अब इनको ये कहाँ से कैसे लेके आए होंगे, इसके बारे में कुछ खास आइडिया नहीं है। तो ये बेसिकली बहुत मिस्ट्रीज का राउंड है। क्यों इसको बनाया गया, इसका भी कोई डेफिनेट पर्पस ऐसा हमारे पास आइडिया है नहीं। कुछ लोग कहते हैं कि ये ब्यूरियल साइट था, यहाँ पे दफनाया जाता था। कुछ लोग कहते थे नहीं, इसका भैया रिलीजियस रेलेवेंस है, यहाँ पे तो फेस्टिवल्स होते होंगे, कुछ लोग ये मानते हैं। कुछ लोग कहते हैं भाई ये हो सकता है कि उस समय के जो किंग वगैरह हों वो लोगों को पनिश करने के लिए ऐसा करते हो। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं नहीं, हो सकता है ये कोई एस्ट्रोनॉमी का कोई कॉन्सेप्ट हो, फार्मर्स वगैरह को हेल्प करने के लिए, वेदर एक्टिविटीज़ को, सोलर एक्टिविटीज़ को मेजर करने के लिए। तो अलग अलग थ्योरीज इसके लिए चलती हैं, अभी तक हमें पता नहीं है ज़्यादा, बट आपको थोड़ा सा स्टोन हेज के बारे में प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इतनी इन्फॉर्मेशन आपको कम से कम होनी चाहिए। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। Modi to open new Nalanda University campus today. ठीक है, तो नया कैंपस को इनोग्रेट किया जाएगा, इसलिए नालंदा यूनिवर्सिटी थोड़ा आपको पता होना चाहिए। Nalanda University one of the oldest university आप दुनिया में कह सकते हो, ओल्डेस्ट तो होगी ऑफ कोर्स। 400 से 500 एडी के बीच में इसको बनाया गया था और कुमार गुप्ता जो कि एक गुप्ता डायनेस्टी के किंग थे उनके द्वारा इसको बनाया गया था। दो महायान बुद्धिज्म को फॉलो करने वाले मंक्स थे, ठीक है, असनागा और वसुबंधु, इनके द्वारा जो है इसकी फाउंडेशन रखी गई थी। और उन्हीं दिनों एक चाइनीज स्कॉलर थे, पिलग्रिमेज थे, उनका नाम था ह्यून सांग। जैसे आज हम लोग पिलग्रिमेज में जाते हैं ना, आप कोई हज करने जाता है, कोई हरिद्वार जा रहा है, कोई जो है वो माउंट कैलाश जाते हैं, तो जैसे आज हम लोग पिलग्रिमेज करने जाते हैं उस समय पे, because India was the you know birth land of Buddhism, तो दुनिया भर से लोग इंडिया में आया करते थे बुद्ध, महात्मा बुद्ध के लाइफ के आसपास उनको देखने के लिए, इंस्पायर होने के लिए, जहाँ से वो बिलोंग करते थे वो सब। तो एक चाइनीज पिलग्रिम पिलग्रिम जो आए थे उनका नाम था ह्यून सांग। तो वो जब आए तो उस समय हर्ष का रोल इंडिया में चल रहा था, तो नालंदा में उन्होंने विजिट किया, नालंदा में देखा यार ये तो बड़ी कमाल की चीज़ है। तो उन्होंने जाके फिर लिखा नालंदा के बारे में, वो कुछ समय तक नालंदा में रहे भी और उन्होंने फिर लिखा, और वो उनकी जो लिखावट है, जो उन्होंने लिखा है वो आज हमारे लिए एक एविडेंस के रूप में काम करता है। तो उन्होंने कहा कि it was a monastic educational establishment, यानी कि जो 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 मोनेस्ट मोनेस्ट्रीज होती हैं बेसिकली, जो बुद्धिस्ट जो मंक होते हैं वो यहाँ पे रहते थे और वो एजुकेशन एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। जितनी भी टीचिंग यहाँ पे होती है लेकिन वो संस्कृत में होती है, वो पाली में नहीं होती है कि जो बुद्धिज्म का उस समय लैंग्वेज हुआ करती थी, संस्कृत में यहाँ पे होता था। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रिलीजियस टेक्स्ट ही पढ़ाए जाते हैं। महायान बुद्धिज्म के अलावा यहाँ पे सेकुलर सब्जेक्ट ही पढ़ाए जाते थे, जैसे ग्रामर, लॉजिक, एपिस्टेमोलॉजी, साइंस वगैरह वो भी पढ़ाए जाते थे। वेद वगैरह यहाँ पे पढ़ाने का ज़्यादा कॉन्सेप्ट था नहीं, वेद पुराण वगैरह थोड़ा बहुत एज पर स्कॉलर्स और जिन्होंने लोगों ने वहाँ पे विजिट किया है।
बहुत सारे लोगों ने अलग अलग टाइम पे वहाँ पे विजिट किया है। उस समय एक चाइनीज स्कॉलर और हुआ करते थे, उनका नाम था इत सिंह। और ये जब आए तो उन्होंने भी नालंदा के बारे में क्या कहा, भाई वहाँ पे कम से कम टू थाउजेंड स्टूडेंट्स रहते थे और नालंदा के आसपास के जो टू हंड्रेड विलेजेस हैं वहाँ से टैक्स कलेक्ट किया जाता था, उस टैक्स से इनकी फंडिंग की जाती थी। तो बड़ा ज़बरदस्त सेंटर रहा बहुत सालों तक, लेकिन फिर बाद में अनफॉर्चुनेटली 1193 में कुतुबुद्दीन ऐबक के जनरल थे बख्तियार खिलजी, उन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी को डिस्ट्रॉय कर दिया, इनकी लाइब्रेरी में आग लगा दी। और ऐसा कहा जाता है कि वो आग इतनी भयंकर थी, कई सालों तक, महीनों तक बेसिकली वो आग जलती रही। अब इसमें कितनी सच्चाई है, वो महीनों तक जली, दो दिन जली या साल भर चला, इसके बारे में कोई ऐसा सच एविडेंस है नहीं, बट जो लोकल स्टोरीज है वो यही कहती है। ये तो थोड़ा सा एंशिएंट हिस्ट्री हो गया। मॉडर्न टाइम की अगर बात करें तो नालंदा जो कि इंडिया में बिलोंग करती है, तक्षशिला जो अभी पाकिस्तान में है, these were the early universities in the world जो लर्निंग सेंटर्स होते थे। तो बाद में सब 2006 में जब उसमें मनमोहन जी की सरकार थी और कलाम जी प्रेसिडेंट थे, तो आइडिया ये हुआ कि नालंदा यूनिवर्सिटी को रिवाइव किया जाए, इसको दोबारा से बनाया जाए, जिसकी जो एंशिएंट ग्लोरी थी, पास्ट ग्लोरी, उसको दोबारा से रिवाइव किया जाए और नॉलेज सेंटर के रूप में दुनिया भर में इसको एस्टेब्लिश किया जाए। वो आइडिया था कि इसको ऑक्सफोर्ड हार्वर्ड के बराबर हम लोग लेके जाएंगे, आ, लेकिन यहाँ पे अभी ज़्यादा साइंस अभी भी नहीं पढ़ाई जाती है। वो सब हुआ, सिंगापुर, चाइना, थाईलैंड, ऑस्ट्रेलिया से फंडिंग लिया और भी कई देशों से लिया, और फिर एक फाइनली हम लोगों ने 2010 के अंदर नालंदा यूनिवर्सिटी एक्ट जो है वो पास कर दिया। 2012 के अंदर अमर्त्य सेन जो कि नोबेल लॉरिएट है इकोनॉमी में, उनको इसका चांसलर बना दिया गया। अलग अलग सब्जेक्ट में यहाँ पे स्टडीज़ होती हैं, जिसमें इकोलॉजी भी है, एनवायरनमेंट भी है, हिस्टोरिकल स्टडीज़ वगैरह बहुत कुछ होता है, साइंस भी होती है। लेकिन अभी आने वाले कुछ सालों में डेफिनेटली यहाँ पे साइंस की एक हाई प्रोफाइल पढ़ाई होने लगेगी, लेबोरेटरीज वगैरह जब एस्टेब्लिश हो जाएंगी, क्योंकि लेबोरेटरीज के बिना तो आप साइंस की पढ़ाई कर नहीं सकते, वो सब रहता है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी में फिर फाइनली इसको ऑपरेशन किया गया, लेकिन इसका कैंपस अभी नहीं बना था प्रॉपर तरीके से, टेम्प्रेरी क्लासेस चलती थी बेसिकली। यहाँ पे एक राजगीर कन्वेंशन हॉल बनाया गया जहाँ पे टेम्प्रेरी क्लासेस चलती थी, और ये एक होटल जो है वहाँ पे रहते थे स्टूडेंट्स, वो यहाँ पे आके पढ़ाई करते थे। लेकिन क्योंकि अब ये फुल फ्लेजिड कैंपस इसका तैयार हो गया, इनॉग्रेशन उसकी हो गई है, तो आप आने वाले समय में देखेंगे कि डेफिनेटली यहाँ पे चीज़ें इंप्रूव होंगी। एक आर्टिकल जो ऊपर ऐड नहीं हुआ था वो है कवच। तो despite rising number of the accidents, Kavach work still on the slow track. तो अभी आपने देखा, न्यूज़ वगैरह पढ़ रहे होंगे, तो दार्जिलिंग के अंदर वेस्ट बंगाल में अनफॉर्चुनेट एक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ जिसमें कई लोगों की डेथ भी हो गई। तो इसमें हुआ यही कि आगे ट्रैक के ऊपर एक ट्रेन खड़ी हुई थी पहले से ही, और प्रॉपर सिग्नल काम किया नहीं, अगर काम किया था तो उसको इग्नोर कर दिया गया, तो सामने से ट्रेन आ रही थी, वो इसके ऊपर जो है वो चढ़ गई, लोगों की डेथ हो गई।
अब इसको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है? देखिए आप ये समझ लीजिए ना, इसमें एक ह्यूमन एरर का इतना बड़ा रोल है कि एक इंसान की छोटी सी गलती की वजह से कितने लोगों की डेथ हो सकती है, कितना बड़ा डिजास्टर हो सकता है, राइट। वो जो स्टेशन मास्टर है उसने गलती से बत्ती नहीं दिखाई या उसने बत्ती को इग्नोर कर दिया, कुछ भी हो सकता है। ह्यूमन तो बहुत वनरेबल होता है, कई बार वो जानबूझ के क्या पता ऐसा करना चाह रहा हो, क्या वो बिना जान गलती बिना जानबूझ के भी हो जाती है। तो ये एक ह्यूमन एरर, छोटी सी एरर से हजारों जाने, कितनी जाने जा सकती है। तो इसके ताकि ह्यूमन इंटरवेंशन कम से कम हो, एक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया, कवच। कवच का मतलब होता है आर्मर, जो ढाल होती है। ये हम लोगों ने अपना खुद का एक indigenous automatic train protection system बनाया है। इसको 2002 के अंदर डेवलप किया गया by research design and the standard organisation R D S O के द्वारा, और इसको एस्टेब्लिश किया गया। इसमें क्या होता है तो आपको ये समझने की जरूरत है। देखिए इसमें सिंपल ये होता है, जैसे मान लो एक ट्रैक है, उस ट्रैक के ऊपर आगे कोई ट्रेन खड़ी है या आ रही है वहां से पहले से, या फिर आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि उसका टाइम हो गया है, और सामने से अगर कोई और ट्रेन आ रही है। अब यहाँ पे स्टेशन मास्टर कोई है, उसने यहाँ पे मान लो सिग्नल ग्रीन दिखा दिया गलती से, या वार्निंग अगर आ रही थी उसने वार्निंग पढ़ा नहीं, तो मतलब बेसिकली आप ये समझ ह्यूमन एरर हो गई और ये ट्रेन एक दूसरे के आमने सामने आ रही है और ये फाइनली यहाँ पे जाके क्रैश होगा इनका। अब कवच सिस्टम क्या करता है, वो ऑटोमेटिकली ये आइडेंटिफाई कर लेता है कि भाई जो लोको पायलट था, यानी कि जो ट्रेन का ड्राइवर है या जो बाहर सिग्नल देने के लिए खड़े हुए हैं, उन्होंने अपना काम प्रॉपर तरीके से नहीं किया है। तो अब मशीन यानी कि जो कवच सिस्टम होता है वो ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाता है और वो ऑटोमेटिकली ही अपने आप खुद ब्रेक लगा देता है। ड्राइवर ब्रेक लगाए या ना लगाए, स्टेशन मास्टर सिग्नल जैसा भी रहेगा, तो बेसिकली ये ब्रेक्स ऑटोमेटिकली लगा देता है। उसको लगता है जब एक पर्टिकुलर डिस्टेंस दूर ट्रेन है, ये एक्टिवेट हो जाता है और ट्रेन के ब्रेक खुद लग जाते हैं। तो कई बार क्या होती है, बहुत ज़्यादा फोग होती है, डेंस फोग होती है, बैड वेदर होता है, सामने ट्रेन नहीं दिखती, ऐसा भी तो हो सकता है, उस केस में भी एक्टिव हो जाता है अगर कोई सामने से उसी लाइन में ट्रेन खड़ी है या आ रही है। ये कवच सिस्टम होता है और काफ़ी ज़्यादा you know full proof है ये। इसमें एरर के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेस देन वन परसेंट कई बार। लेकिन अभी भी इंडिया में बहुत सारी जगह पे कवच सिस्टम को प्रॉपर इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, खासकर नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर, और उसकी वजह से इतनी सारी चीज़ें इश्यूज यहाँ पे होते हैं।
चलिए आगे बढ़े। Paddy MSP up 5.355% as the centre clears hikes for the 14, तो 14 खरीफ क्रॉप्स को लेके एमएसपी बढ़ा दिया गया है बेसिकली। तो खरीफ क्रॉप कौन सी होती हैं, you know very well, जो कि जून जुलाई के अंदर जिनको बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर के अंदर जिनको काटा जाता है, हार्वेस्ट किया जाता है, उसे खरीफ क्रॉप कहते हैं। दूसरी क्रॉप, इनमें यहाँ पे बहुत सारे नाम दिए गए, राइस, मेज, जवार, बाजरा, तुर वगैरह वो सब रहता है। जो राबी क्रॉप्स होती हैं जो कि अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और अप्रैल से लेकर जून तक उनको काटा जाता है, हार्वेस्ट किया जाता है। तो यहाँ पे आपका वीट, बार्ले, पीस वगैरह वो सब हो गया। जायद वो होता है जो कि इन बिटवीन जो सीजन होता है, ठीक है, उसमें जैसे मार्च से जुलाई के बीच में, राबी और खरीफ के बीच में जो सीजन होता है उसे जायद हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पे जो सीजनल फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स, फोडर वगैरह वो सब यहाँ पे लगाया जाता है, राइट। नाउ अब बात आती है यहाँ पे एमएसपी की, यानी कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है। तो सिंपली आपको अच्छे से पता है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस वो होता है कि इससे कम प्राइस पे किसानों से फसल नहीं खरीदी जाएगी, ठीक है। आप ज़्यादा पे खरीद सकते हो लेकिन इस प्राइस से कम नहीं खरीदा जाएगा। That is the basic meaning of MSP. ये मिनिमम प्राइस किसानों को दिया जाता है ताकि वो उनके एक इंसेंटिव मिले, ठीक ठाक इंसेंटिव मिले कि भैया आपने खेती बाड़ी किया है, क्योंकि इंडिया को फूड तो सबको चाहिए होता है। तो फार्मर्स को बेसिकली सपोर्ट करने के लिए एक मिनिमम प्राइस उनको दिया जाता है। मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है, मिनिमम की लिमिट है। कौन कौन सी क्रॉप्स यहाँ पे इंक्लूड होती हैं उसके लिए एक स्क्रीनशॉट मैंने आपको ये दिया है, और ये स्क्रीनशॉट जो है वो सी ए सी पी की वेबसाइट से दिया गया है, जो कि डिसाइड करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं। तो ये खरीफ क्रॉप्स आप ऊपर देखिए पूरा लिस्ट दिया हुआ है, यहाँ पे राबी क्रॉप्स पूरा दिया हुआ है, और यहाँ पे अगर आप देखें तो कमर्शियल क्रॉप्स में जैसे jute, sugar cane, copra, copra, copra boll and copra milling. Sugar cane के लिए एमएसपी एज सच नहीं दिया जाता। शुगर केन के लिए जो है वो आप ये, ये कहें कि उसके लिए अलग जो है वो सिस्टम होता है। शुगर केन के लिए एमएसपी इस तरह से नहीं दिया जाता है। नाउ जो सेवन जो क्रॉप्स हैं हमारी वो सीरियल क्रॉप्स होती हैं, पैडी, वीट, मेज, बाजरा, ज्वार, रागी, बारले। जो पांच क्रॉप होते हैं वो पल्सेस होती हैं, चना, अरहर, तुर, उड़द, मूंग, मसूर। सेवन जो है ऑयल सीड होते हैं, और चार कमर्शियल क्रॉप होती हैं, cotton, sugar cane, copra and raw jute, जो कि मैंने अभी आपको बताया। एमएसपी लीगल नहीं है, आपको अच्छे से पता है। MSP is like a government scheme, इसका कोई लीगल बैकिंग नहीं है, कोई पार्लियामेंट के अंदर पास कानून नहीं हुआ एमएसपी को लेके। इसीलिए कोई फार्मर ये नहीं कह सकता, कोर्ट में नहीं जा सकता कि साहब सरकार मुझे एमएसपी नहीं दे रही है, अलाउड नहीं है क्योंकि इसका कानून बैकिंग नहीं है। तो जो अभी तीन फार्मर लॉ के अगेंस्ट में जो प्रोटेस्ट हुए थे, तो वहाँ पे फार्मर्स की एक बहुत बड़ी डिमांड यही थी कि एमएसपी को लीगल किया जाए, लेकिन अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। आगे होगा या नहीं होगा वो एक अलग बात है। एनीवेज, आज का जो एडिटोरियल है वो कहता है blueprint beyond border for the solace and shelter. तो ये शशि थरूर जी का एक लिखा हुआ आर्टिकल है। और शशि थरूर जी ने एक पार्लियामेंट में प्राइवेट बिल इंट्रोड्यूस किया था। बेसिकली प्राइवेट बिल वो होता है जो कि आउट ऑफ द गवर्नमेंट जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं उनके द्वारा इंट्रोड्यूस किया जाता है, उसे प्राइवेट बिल कहते हैं। जो कि गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स के द्वारा किया जाता है उसको हम लोग गवर्नमेंट बिल कहते हैं। तो ये बिल उन्होंने किया था रिफ्यूजीज के लिए और असाइलम सीकर्स के लिए, ठीक है। तो उसको तो ऑफ कोर्स पास नहीं किया गया, प्राइवेट बिल यूजली पास नहीं किए जाते हैं। उसको लेके ये आर्टिकल इन्होंने दिया है क्योंकि ट्वेंटी ऑफ जून यानी कि आज वो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जा रहा है, इसीलिए आर्टिकल जो है वो न्यूज में था। अब इंडिया की अगर बात करें, अगर हिस्ट्री की बात करें, इंडिया शायद दुनिया का एकमात्र ऐसा कंट्री रहा होगा हिस्टोरिकली जिन्होंने सभी को, सभी जितने भी माइग्रेंट्स इंडिया में आए हैं, असाइलम सीकर्स आए हैं, रिफ्यूजीज आए हैं, उनका दिल खोल के स्वागत किया है। ज्यूज जो थे, जब उनको बहुत कई हजार साल पहले जब उनको भगाया गया, उनको मारा गया, जो जेरूसलम है वहां रहते थे, उनको जब आ, पीटा गया, ठीक है, जो बेबीलोनियंस थे उनके द्वारा, और उसके बाद जो रोमन्स आए, तो कहाँ जाएंगे? वो इंडिया की तरफ आए। इंडिया ने उनके साथ क्या किया? पूरी तरह से उनका एक्सेप्ट किया। आप जब हम लोग पर्शिया ईरान की बात करते हैं तो वहाँ पे जो जोरास्ट्रियंस थे, जब इस्लामिक प्रोसिक्यूशन उनका हो रहा था थ्रू इस्लामिक रूलर्स, तो वो कहाँ आए? वो अब इंडिया की तरफ आए, जिसे आप हम लोग पारसी कहते हैं, one of the wealthiest community in India. इतना ही नहीं, 1973 में जब बांग्लादेश, ईस्टर्न पाकिस्तान जिसे हम कहते थे तब, वहाँ से मिलियंस की संख्या में लोग इंडिया में आए। इंडिया ने कहा कोई बात नहीं, आप आइए। तिब्बतन्स इंडिया में जब दलाई लामा जी का भी हम लोगों ने एग्जाम्पल दिया, उनका भी हम लोगों ने स्वागत किया। श्रीलंकन तमिल्स वो भी इंडिया में आए। उसके अलावा नेपाल, अफगान से, अफगानिस्तान से भी हम लोगों ने जब तिब्बत के उसके तालिबान के बाद उसको भी हम लोगों ने एक्सेप्ट किया। रोहिंग्याज को भी हम लोगों ने डिसेंट नंबर में एक्सेप्ट किया है कंपेरेटिवली। तो सवाल ये है कि इंडिया रिफ्यूजीज का इंडिया में आना, असाइलम सीकर्स का इंडिया में आना कोई नई बात नहीं।
हमेशा से रहता है, आगे भी रहेगा। और, अ, इन जनरल रिफ्यूजी और असाइलम सीकर, सीकर्स के लिए गवर्नमेंट का जो एटीट्यूड है हमारा वो ठीक रहता है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो इंटरनेशनल, अ, कन्वेंशंस हैं हमारे पास, जैसे एक 1967 का वियना एक प्रोटोकॉल है हमारे पास, फिर यूनाइटेड नेशन रिफ्यूजी कन्वेंशन भी, अ, जो है अपने पास है। इंडिया इनमें से किसी का भी मेंबर नहीं है। इसका मतलब जो इंटरनेशनली जो लॉज हैं regarding refugees and all, India उसके लिए जो है अकाउंटेबल है ही नहीं। तो शशि थरूर जी का ये कहना है कि यार ये ना एक कहीं ना कहीं इंडिया की जो क्रेडिबिलिटी है, उसकी इमेज है, उसको डाउन करता है। फिर उन्होंने बाद में थोड़ा अपने बिल के बारे में बताया, जैसा कि मैं आपको बता ही चुका हूँ, इनके बिल, उन्होंने बिल पास किया, इंट्रोड्यूस किया था, और अपने बिल में उन्होंने कहीं कहीं सारी चीज़ें इंक्लूड की थी कि उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल लॉ को फॉलो करना चाहिए इंडिया में। कोई अगर कोई असाइलम सीकर है या रिफ्यूजी है, वो किसी भी देश से आए, किसी कोई किसी उसका कोई जेंडर हो, कोई रिलीजन हो, वो उससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, वो इंडिया में आए। और जब अगर एक बार इंडिया में वो आ जाते हैं तो उनको इलीगल, इलीगल, इलीगल माइग्रेंट कहने के बजाय उनको हेल्थ प्रोवाइड करवाया जाए, एजुकेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराए जाएँ, वो सब करवाया जाए। तो ये काफ़ी लिबरल टाइप का ये बिल था इनका। और फिर उन्होंने यहाँ पे रोहिंग्याज का एग्जांपल दिया है कि वो काफ़ी ख़राब कंडीशन में इंडिया में रहते हैं, जो कैंप्स वगैरह में रह रहे हैं, वहाँ पे कोई एजुकेशन फैसिलिटीज़ वगैरह है नहीं। उसके अलावा जो, अ, जो चकमाज रहते हैं, चकमाज बेसिकली बांग्लादेश में चकमा जो कम्युनिटी है वहाँ से, अ, लोग इंडिया की तरफ आए, जब वहाँ पे उनके साथ प्रोसिक्यूशन हुआ तो उनमें से मोस्टली लोग अरुणाचल प्रदेश में रह रहे हैं। उसके अलावा कुछ म्यांमार, अ, सॉरी, अ, मिजोरम वगैरह के अंदर भी रह रहे हैं। उनके साथ भी यही इशू है, इतने सालों से इंडिया में वो रह रहे हैं, लेकिन अभी तक मोस्टली चकमास को सिटीजनशिप नहीं मिली है। तो ये कुछ कुछ इश्यूज जो हैं इन्होंने यहाँ पे बताए हैं। तो स्टेट का रिस्पॉन्स बताया। स्पेशली इंडिया में रिफ्यूजीज को लेके, अ, कोई एक कानून नहीं है। फॉरेनर्स को लेके इंडिया में कानून है अलग-अलग, जैसे फॉरेनर्स एक्ट है, registration of the foreigners act 1939 है, passport act, extradition act, citizenship act, ठीक है, जो अभी अभी हम लोगों ने, अ, अमेंड किया था 2019 में, फॉरेनर्स ऑर्डर्स एक्ट। तो कई एक्ट हैं हमारे पास, और ये सभी के सभी एक्ट ना फॉरेनर्स को एलियन की तरह समझते हैं। इंटरनेशनल जो कन्वेंशंस बनाई गई हैं ह्यूमन राइट्स को लेके, उनके बारे में कुछ भी इंडिया के लॉ के अंदर मेंशन नहीं किया गया है। तो इन्होंने कहा कि ये सब गलत है और इंडियन गवर्नमेंट को अभी ये रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि जो रिफ्यूजीज हैं, जो असाइलम सीकर्स होते हैं, वो भी उतने ही ह्यूमन होते हैं जितने लोकल लोग ह्यूमन होते हैं। और ऐसा सुप्रीम कोर्ट के भी कई वर्डिक्ट से आपको नजर आएगा। तो 1996 में सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया था, अ, जिसको कहा जाता है case of human rights commission versus state of Arunachal Pradesh. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने सीधा-सीधा कहा था, भैया कोई भी इंसान, नॉट जस्ट इंडियन, कोई भी इंसान इररिस्पेक्टिव ऑफ द नेशनैलिटी इंडिया में अगर वो रह रहा है तो आर्टिकल 14, 20, 21 उसके ऊपर लागू होगा, ठीक है। और इस एक जजमेंट ने काफ़ी चीज़ें चेंज कर दी और चकमा जो रिफ्यूजीज थे जिनको ज़बरदस्ती सरकार के द्वारा भगाया जा रहा था अरुणाचल प्रदेश से, उनको रोक दिया गया। हालांकि उसमें बाद में और भी कई जजमेंट आई हैं जिसमें अलग-अलग हाई कोर्ट्स ने अपने अपने तरीके से चीज़ें सुनाई हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट फिलहाल उसको मानता है और उसको फॉलो करता है। सो एंड में कंक्लूजन जो है शशि जी ने यही निकाला है कि अगर इंडिया विश्व गुरु बनना चाहता है भाई, ठीक है, अपनी डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को सही से फॉलो करना चाहता है तो ह्यूमन राइट्स की रिस्पेक्ट करें। जो रिफ्यूजीज़ या जो असाइलम सीकर्स इंडिया में हैं उनको एक साथ एक पॉलिटिकली सोचने के बजाय एक इंसानी तौर पे सोचें तो वो ज़्यादा बेटर होगा। तो इंडिया की जो सिविलाइजेशन वैल्यूज़ हैं, है ना, हिस्टोरिकल जो सिविलाइजेशन वैल्यूज़ हैं, तब हम लोग इंडिया को एज अ प्रॉपर एक डेमोक्रेटिक और एक एथिकल मॉरल बेस्ड गवर्नमेंट और एज अ सिविलाइजेशन आगे लेके जा सकते हैं। तो यही था इस आर्टिकल में और आई थिंक सभी आर्टिकल हम लोगों ने कवर कर ही लिए हैं। आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद।